आज के इस वीडियो में जानेंगे एक्सिस बैंक के मोबाइल बैंकिंग अप्लिकेशन को कैसे रजिस्टर और इस्तेमाल करते हैं चलिए सुरू करते हैं सबसे पहले एक्सिस बैंक के मोबाइल बैंकिंग अप्लिकेशन को ओपेन करेंगे और इसके बाद इसको स्कीप कर लेंगे और इसको जो है कांटिन्यू पर क्लिक करेंगे और इसको अलाउ कर देंगे यहां पर जो है लागिन पर क्लिक करेंगे और इसके बाद यहां से अपना सीम चूज कर लेंगे और इसको कांटिन्यू करेंगे और इसको जोई allow कर देंगे और यहाँ पर जोई अपना name इंटर कर लेंगे और इसके बाद यहाँ पर बाक्स को टिक करेंगे और इसको continue करेंगे और यहाँ पर जोई एक six digit का mpin set कर लेंगे और इसके बाद नीचे जाएंगे complete now इसको click करेंगे और यहाँ पर जोई register के लिए आजाएगा आप जोई internet banking से भी कर सकते हैं और debit card से भी आप register कर सकते हैं अगर आपके पास internet banking है ते यहाँ पर जोई login ID और password को इंटर करके continue पर click कर लेंगे हम यहाँ पर जोई debit card से करेंगे इसको हम select कर लेंगे यहाँ पर जोए अपना card number इंटर करेंगे और इसके बाद यहाँ पर जोए card की expiry इंटर करेंगे और यहाँ पर जोए ATM का pin इंटर करेंगे और इसके बाद जोए continue पर click कर लेंगे चली हम इंटर कर लेते हैं और इसके बाद इसको continue करेंगे और यहां पर जो है अपना MP ने इंटर करेंगे जो आपने सेट किया है और इसके बाद जो है अब आप जो है एक्सिस बैंक के मोबाइल बैंकिंग में लागिन हो जाएंगे सबसे उपर यहां पर आपका एकाउंट का बैलेंस सो हो जाएगा क्विक लिंक सेक्षन में जाएंगे यहां पर जो है एकाउंट से जो है आप अपने एकाउंट का डिटेल्स चेक कर सकते हैं फंड ट्रांसफर से जो है आप किसी भी एकाउंट में पैसा ट्रांसफर कर सकते हैं FDRD से जो है आप FDRD अकाउंट ओपेन कर सकते हैं credit card से आप अपने credit card को check कर सकते हैं, यहां से आप credit card के लिए apply भी कर सकते हैं, investment से आप mutual fund में invest कर सकते हैं, ppf account open कर सकते हैं, grab deal से आप online shopping के लिए cashback offer यहां से आप check कर सकते हैं, cc upgrade से आप credit card को upgrade कर सकते हैं, loan से आप अलग-लग loans के लिए apply कर सकते हैं, और यहां पर पेमेंट सेक्षन में जाएंगे यहां पर भी फंट ट्रांसफर दिया हुआ है पेमाइड यहां से जो है आप अपने क्रेडिट कार्ड और लॉन्स का आप जो है ओबर यूज और आउट इस्टेंडिंग आप यहां से चेक कर सकते हैं पेबिल से आप जो है कर सकते हैं और इसकेन एंड पे से आप जो है किवार कोड को स्कैन करके पे कर सकते हैं कार्ड लेस कैस बिड्राल से जो है आप बिना एटियम कार्ड के आप एटियम से पैसा को निकाल सकते हैं और इसके बाद प्रोडक्ट सेक्षन में आ जाएंगे यहां पर भी अकाउंट दिया हुआ है, credit card, FD, RD, loans investment और DMAT दिया हुआ है, यहाँ से आप अपने DMAT account को चेक कर सकते हैं, services section में आ जाएंगे, my details यहाँ से जो है, आप अपना details चेक कर सकते हैं, contact RM जो है, customer support के लिए दिया हुआ है, चेक से आप जो है, चेक बुक के लिए request कर सकते हैं, accounts दिया हुआ है, debit card से आप अपना, debit card का pin set reset कर सकते हैं, debit card को block कर सकते हैं, और यहाँ पर credit card, loans, grab deals और यहाँ पर other दिया हुआ है, और यहाँ पर last apply now section में आ जाएंगे, और यहाँ पर दिया हुआ है कि pre-approved offer, अगर आपको bank कोई offer दिया हुआ है, pre-approved offer, तो यहाँ से आप direct apply कर सकते हैं, यहाँ पर approval की कोई ज़रूरत नहीं है, और इसके बाद यहा आप loans के लिए आप like कर सकते हैं, और इसके बाद ऊपर जाएंगे, यहाँ पर इसको click करेंगे, और इसके बाद इसको confirm करेंगे, और इसके बाद जो है, आप access mobile से आप जो है, लाग out हो जाएंगे, तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो like करिए, comment करिए, और साथ ही सा channel को subscribe कर लिजिए, thanks for watching, bye bye